नमस्कार, आज के वीडियो में हम करने वाले हैं marico लिमिटेड शेयर का technical analysis और देखेंगे कि इस शेयर में धमाकेदार तेज़ी कब आएगी, क्या इस शेयर में गिरावट आ सकती है, इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए। और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए अब हम देख लेते हैं marico लिमिटेड शेयर में सबसे इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल्स कौन से हैं। तो यहाँ पर जो सबसे पहले सपोर्ट लेवल है वो है फोर ज़ीरो टू रुपीज़ का, ये वाली लाइन। और ये इम्पोर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि पहले ये शेयर इस लेवल्स के इधर रेजिस्टेंस फेस करता था, पर अगर हम करंटली देखेंगे तो करंटली ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट ले रहा है, इसलिए फोर ज़ीरो टू रुपीज़ का लेवल एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट है। उसके बाद का जो अगला सपोर्ट है वो है थ्री नाइन्टी फाइव रुपीज़ का लेवल, क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि इस शेयर ने इस जोन में इसी लेवल पर सपोर्ट लिया था। और जो सबसे आखिरी सपोर्ट लेवल है वो है three eighty four point two zero rupees का लेवल। और दोस्तों ये तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, वेरी इम्पॉर्टेंट सपोर्ट लेवल, क्योंकि यहाँ पर आप देखो कि पहले इस शेयर ने इस जोन में रेजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद इस शेयर में हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली। गिरावट के बाद जब तेज़ी आई और तेज़ी के बाद जब वापस गिरावट आई तब इस शेयर ने इसी लाइन पे सपोर्ट लिया, इधर एक बार, फिर वापस इधर से लेकर इधर तक बड़ी गिरावट आई, तभी भी इस शेयर ने इसी जोन में सपोर्ट लिया। और यहाँ पर भी आप देख सकते हो इस शेयर ने इसी जोन में सपोर्ट लिया। इसलिए अगर marico share में कोई बहुत बड़ी गिरावट आती है तो ये शेयर 380 टू 384 के जोन या लेवल से एक वापस से अच्छी तेज़ी दिखा सकता है। आइए अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल्स को। अगर हम इस शेयर में रेजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर इस शेयर में एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है और वो जोन है 422 से लेकर 428 तक के लेवल्स। और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है क्योंकि जैसे इस शेयर का प्राइस इस जोन पे आता है उसके बाद इस शेयर में सेलर्स एक्टिव हो जाते हैं और वापस इस शेयर में गिरावट आ जाती है। आप देख सकते हो इस शेयर ने इसी लेवल पर मल्टी टाइम रेजिस्टेंस फेस किया है। और अगर हम फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन को देखें तो हम देख सकते हैं यहाँ पर आप देखो कि इस शेयर में इनिशियली तो एक बहुत अच्छी तेज़ी आई थी, पर जैसे इस शेयर का प्राइस इस जोन के इधर आया उसके बाद इस शेयर में वापस गिरावट आ गई। और दोस्तों जैसे ये शेयर ये जोन तोड़ेगा, ये रेजिस्टेंस जोन तोड़ेगा, उसके बाद इस शेयर में हमें एक धमाकेदार तेज़ी देखने को मिल सकती है। आइए अब हम देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें इस शेयर में क्या सिग्नल दे रहे हैं। अगर हम इस शेयर में एमएसीडी टेक्निकल इंडिकेटर को देखते हैं तो हमें दिखता है इस शेयर में चार पाँच दिनों से लगातार नेगेटिव हिस्टोग्राम्स जनरेट हो रहे हैं, पर जो भी हिस्टोग्राम का साइज़ है वो बहुत छोटा है तो ये कुछ ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं करता। और अगर हम आरएसआई वैल्यू भी देखें तो आरएसआई है अभी 1.82, तो आरएसआई भी यहाँ पर वीक है, मतलब दोनों इंडिकेटर्स वीक दिखाई दे रहे हैं, पर यहाँ पर रिकवरी की भी होप है। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में बाइंग करूँगा या फिर सेलिंग करूँगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। दोस्तों ये शेयर कई महीनों से एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है, तो अगर ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो इस शेयर में खरीदारी करने का एक अच्छा मौका रहेगा, क्योंकि ये शेयर एक तो फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग शेयर है और ये बहुत लंबा कंसोलिडेशन फेज से ऑलरेडी गुजर रहा है। तो जैसे ही ये शेयर ये रेजिस्टेंस ब्रेक करेगा 430 का, तो हम इस शेयर में बाइंग कर लेंगे और फिर जो हमारे टारगेट्स रहेंगे वो रहेंगे 525 से लेके 550 रुपीज़ तक के। और दोस्तों अगर आपके पास ऑलरेडी कोई होल्डिंग है तो आप इस शेयर को होल्ड कर सकते हो, क्योंकि इस शेयर में गिरावट आने की बहुत कम संभावना है और अगर गिरावट भी आती है तो ये शेयर अपने इस वाले सपोर्ट से एक बुलिश रिवर्सल दिखा सकता है। इसलिए यहाँ पर मैं कहूँगा होल्ड करो और अगर बाय करना है तो 430 रुपीज़ के बाद ही बाय करो। और दोस्तों ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है, इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।